नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की मैं ईश्वर से कामना करता हूं। प्रत्येक दिन की तरह मैं आज फिर से एक जबरदस्त, बहुत ही नायाब स्टॉक के साथ आपके सामने उपस्थित हूं। बहुत सारे सोर्सेज से आपके लिए डाटा कलेक्ट करता हूं, फिर उसको एनालाइज करता हूं और तब आप लोगों के लिए एक पूरा INDEPTH ANALYSIS जिसमें कि पूरे डिटेल में मैं बताता हूं कि इस शेयर में क्या खास है, इस शेयर को क्यों खरीदना चाहिए या क्यों नहीं खरीदना चाहिए, ये सब कुछ मैं आपको बताता हूं, प्रॉस एंड कॉन्स बताता हूं और फिर ये भी बताता हूं कि मार्केट के हिसाब से अभी क्या करना चाहिए। तो इसी क्रम में आपके सामने आज chemical sector का एक नायाब हीरा आपके लिए लेकर आया हूं और इसका नाम आप जानते हैं DEEPAK NITRITE। DEEPAK NITRITE का नाम आपने जरूर सुना होगा क्योंकि इसने बाजार में आग लगा रखी है, आग। DEEPAK NITRITE chemical sector का वो हीरा है जिसने जिसने अपने इन्वेस्टर्स को इतना मल्टीपल रिटर्न दिया है कि आप खुद देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे। वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो शुरुआत करता हूं मैं DEEPAK NITRITE के साथ। सबसे पहले मैंने DEEPAK NITRITE का फंडामेंटल्स आपके सामने स्क्रीनर पर लगा लिया है। ये एक मिड कैप कंपनी है और इसका मार्केट कैप है 12,415 करोड़। इसका स्टॉक पी देखिए 20.8 शो कर रहा है ये। आरओसी 37.7% है जो कि बेहतर से भी बेहतरीन है। जिसका आरओसी आरओई 20 के आसपास हो उसको हम काफी बेहतर बोलते हैं और इसका तो 37.7 है, 37.7% आरओसी है और आरओई तो और भयंकर है 46.6%। तो आप देख रहे हैं कितना जबरदस्त है। पी 20.8 है, यानी कि इसका वैल्यूएशन चीप है। ये आपको सस्ते रेट पे मिल रहा है क्योंकि chemical sector का जो जनरल पूरे सेक्टर का पी वो कहीं इससे ज्यादा है, काफी ज्यादा है। उसके मुकाबले काफी डिस्काउंटेड रेट पर आपको मिल रहा है। करंट प्राइस इसका 910 रुपीज है, बुक वैल्यू 135 है, फेस वैल्यू 2 रुपीज है। देखिए एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, आप लोगों के लिए ये स्टॉक यानी कि DEEPAK NITRITE को सिलेक्ट करने का कारण क्या है। DEEPAK NITRITE अभी तुरंत 2 दिन पहले ही इसका ब्रेकआउट हुआ है और जब भी ये ब्रेकआउट करता है तो वहां से कम से कम 15 से 20% का गेन इसमें होता हुआ दिखता है। ये एक बार नहीं, आ, मैंने 2-3 बार इसको ऑब्जर्व किया है। तो इसीलिए इसमें एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बन रही है स्विंग ट्रेडिंग की। सबसे पहले तो सिलेक्शन का मैंने कारण आपको बता दिया कि क्यों मैंने DEEPAK NITRITE को आपके लिए चुना। दूसरी बात कि DEEPAK NITRITE में आरओसी और आरओई इतने जबरदस्त हैं, आप जब तक सोचेंगे कि इसका प्राइस बढ़ेगा घटेगा तब तक इसका प्राइस बहुत बढ़ जाएगा। आ, यही बात मैंने आपको हिंदुस्तान फूड्स के बारे में भी एक दिन बताई थी और मेरे देखते देखते और आप सबके देखते देखते वो 900 से 1225 का हाई मार गया, करीब करीब 30% का रिटर्न उसने दे दिया। DEEPAK NITRITE भी ऐसा ही है। DEEPAK NITRITE अभी कुछ दिन पहले 890 के आसपास का हाई बनाकर फिर नीचे चला गया था। कुछ दिन 2 महीने के आसपास नीचे कंसोलिडेट करता रहा, लेकिन फिर वो 890 को उसने न सिर्फ ब्रीच किया बल्कि डिसिसिवली ब्रीच किया और उसके बाद अभी 940 वगैरह का हाई टच करके अभी फिर करंट प्राइस 910 आपको शो हो रहा है। एक्चुअली ये 940 वगैरह के आसपास आज गया था, जहाँ तक मेरी समझ है 935-40 होगा, थोड़ा बहुत साइड्स पर अंतर होता है। दीपक, आप देखिए काम क्या करता है DEEPAK NITRITE. DEEPAK NITRITE manufactures basic chemicals, fine and speciality chemicals and performance products. आप इसका अगर डिटेल में आप जानना चाहते हैं तो इसका पूरा प्रोफाइल आपको मिल जाएगा। आ, इसके साइट पर जाकर देखिए, DEEPAK NITRITE सर्च मारिए, वहाँ पूरा आपको इसके प्रोडक्ट का पूरा एरे मिल जाएगा, पूरा का पूरा कि ये क्या-क्या करती है। आप देख के दंग रह जाएंगे कि ये हर तरह का केमिकल प्रोडक्ट बनाती है, हर तरह का, कुछ भी नहीं छोड़ा है इसने। अब मैं आपको इसका पीयर कंपैरिजन करके दिखाता हूँ। देखिए इसमें बड़े-बड़े नाम हैं chemical sector के, Pidilite industries, Aarti industries, Godrej industries, Tata chemicals, Castrol India, DEEPAK NITRITE, NAVIN FLOURINE. तो यहाँ देखिए पीई के मामले में देखेंगे पिडिलाइट का 92, Aarti industries 44, Godrej industries 27, Tata chemicals, Tata chemicals का कम है 18 है, पर टाटा केमिकल्स का फंडामेंटल्स इतना बेहतर नहीं है क्योंकि टाटा केमिकल्स इसीलिए एक बहुत ही छोटे प्राइस में लैंग्वेज कर रहा था। अभी इसमें भी ब्रेकआउट आया था और काफ़ी ऊपर चल चुका है, इसलिए मैं इसको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। कैस्ट्रॉल इंडिया 18.74, DEEPAK NITRITE का देखिए इन सब के मुकाबले DEEPAK NITRITE का पीई सिर्फ 20.76 है। कैस्ट्रॉल को छोड़ दीजिए क्योंकि कैस्ट्रॉल के साथ आ, मैंने हमेशा देखा है कि कभी ये प्राइस में बहुत वेरिएशन नहीं करता है और उसी रेंज पर लगभग पिछले आठ छः सात महीने से मैं इसको देख रहा हूँ। NAVIN FLOURINE आ, इसका पी देखिए 27.98 यानी कि 28। तो इन सब में अगर पी का वैल्यूएशन देखेंगे तो टाटा केमिकल्स और कैस्ट्रॉल इंडिया सिर्फ इन दो का पी जो है इससे थोड़ा सा कम है, मार, मार्जिनली कम है, लेकिन इन दोनों का फंडामेंटल्स DEEPAK NITRITE के मुकाबले कहीं से नहीं ठहरता, कहीं से नहीं। आप देखेंगे अब आरओसी पर आ जाइए, पिडिलाइट इंडस्ट्रीज का आरओसी 34, लेकिन पी देखिए कितना हाई है। पी मैं हमेशा बताता हूँ, पी इस बात का मेजर है कि वो सस्ता है या महंगा है। ज़्यादा पी है तो ज़्यादा महंगा है, कम पी है तो सस्ता है वो। तो आपको ये बहुत ही चीपर वैल्यूएशंस पर मिल रहा है। और इसका आरओसी देखिए आप, आरओसी है 37, जो जैसा कि मैंने आपको उधर दिखाया। और NAVIN FLOURINE का देखिए आरओसी सिर्फ 20 है, कैस्ट्रॉल इंडिया का 90 है, पर उसका उसके साथ ऐसा कुछ प्रॉब्लम है कि उसका प्राइस कभी बढ़ता नहीं है, मैंने इसको बढ़ता हुआ ज़्यादा देखा नहीं है। टाटा केमिकल्स का आरओसी बहुत कम है, 7.65 है, गोदरेज इंडस्ट्रीज 12, आरती इंडस्ट्रीज 15। तो आप इसमें अगर पूरे पूरे लिस्ट में ढूंढेंगे तो DEEPAK NITRITE से बेहतर आरओसी वाला सिर्फ एक स्टॉक है और वो कैस्ट्रॉल है। पर मैंने बताया कैस्ट्रॉल का प्रॉब्लम, उसका प्राइस बढ़ता नहीं है और काफ़ी दिनों से स्टैगनेंट है।
उसके साथ पता नहीं क्या प्रॉब्लम, I don't know क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि इसका आरओसी काफ़ी बेहतर है, पीई भी काफ़ी बेहतर है, पर वो उसका प्राइस नहीं बढ़ता। तो मैं कैस्ट्रॉल इंडिया की भी बात नहीं करूंगा। पर DEEPAK NITRITE को देखिए, DEEPAK NITRITE जितनी बार ब्रेकआउट देता है उतनी बार कम से कम 15 से 20 परसेंट का ग्रोथ देता है। अभी 890 से इसने ग्रो करना शुरू किया है, तो 890 से 15 परसेंट अगर आप लगाएंगे तो लगभग 1020 तक इसका रेट जाना चाहिए, अगर 15 परसेंट भी पकड़ते हैं तो। और अभी ये चल रहा है लगभग 930 के आसपास। तो इसीलिए मैंने अपने सभी श्रोताओं के लिए, दर्शकों के लिए ये इस स्टॉक को पहुंचाना जरूरी समझा, क्योंकि एक से तीन महीने में आपको काफ़ी बेहतर रिटर्न मिल सकते हैं। अब मैं अगला स्लाइड आपके लिए लेकर आया हूं, जिसमें कि compounded sales growth, compounded profit growth, stock price CAGR, इन तीनों पर हम बात करेंगे। देखिए टेन इयर्स का डेटा तो इसमें अवेलेबल नहीं है। फाइव इयर्स में इसका जो सेल्स ग्रोथ है 26 परसेंट है, हर साल 26 परसेंट के हिसाब से इसका सेल्स बढ़ रहा है। फाइव इयर्स में ही जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो 63 परसेंट है, हर साल इसका प्रॉफिट बढ़ रहा है 63 परसेंट से। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि 63 परसेंट इसका प्रॉफिट है, जो प्रॉफिट इस साल हुआ अगले साल का प्रॉफिट उससे भी 63 परसेंट बढ़कर आ रहा है, और ऐसा पांच सालों से हो रहा है। थ्री इयर्स में देखिए, थ्री इयर्स में कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ 46 परसेंट है, सेल्स भी 46 के 46 परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है। थ्री इयर्स में जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है वो 137 परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है। मतलब अगर 20 परसेंट भी अगर सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ किसी स्टॉक का बढ़ता है उसको काफ़ी बेहतरीन माना जाता है, काफ़ी बेहतरीन, क्योंकि वो इन्फ्लेशन को एक बड़े मार्जिन से बीट करने में सक्षम होता है और अपने आप के वेल्थ को मल्टीप्लाई करने में बहुत ही सहायक होता है। लेकिन यहाँ तो कहानी अजब गजब है, यहाँ तो पाँच साल में 26 परसेंट का सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ 63 परसेंट, तीन साल में 46 परसेंट का सेल्स ग्रोथ 46 परसेंट का और प्रॉफिट ग्रोथ तीन साल में एक सौ सैंतीस परसेंट, one hundred thirty seven percent. तो मतलब मेरे चैनल का नाम Top Share Ideas यूं ही नहीं है, मुझे कोई चलते हुए कोई ख्याल नहीं आया था कि मैं अपने चैनल का नाम Top Share Ideas रख दूंगा। मैं हमेशा आप लोगों से एक, एक बात कहता हूं, हमेशा एक वादा करता हूं कि हर दिन आपके लिए एक नायाब, एक ज़बरदस्त स्टॉक चुनकर लाऊंगा, क्योंकि मेरा ये माइंडसेट है कि मैं मेडियोकर स्टॉक्स में डील नहीं करता, मैं मेडियोकर स्टॉक्स की ओर नहीं देखता। जब तक कोई स्टॉक बाजार के टॉप परफॉर्मर्स में से नहीं आता, मैं उस स्टॉक में न तो खुद ट्रेड करता हूं, ना इन्वेस्ट करता हूं, ना अपने श्रोताओं और अपने फॉलोअर्स के लिए मैं उसको कभी रिकमेंड नहीं करता। मैं सिर्फ उसी स्टॉक को रिकमेंड करता हूं जिसमें मैं खुद ट्रेड करना पसंद करता हूं। चलिए stock price CAGR, stock price CAGR का मतलब है पाँच साल में अगर उसमें मान लीजिए कि 80 परसेंट का ग्रोथ होता है स्टॉक के प्राइस में, मान लीजिए सौ रुपये का प्राइस है और पा-, अगले पाँच साल में वो एक सौ अस्सी रुपये का हो जाता है, तो अगर आपको स्टॉक प्राइस सीएजीआर निकालना हो, 80 को 5 से डिवाइड कर दीजिए, 100 का तो था ही वो, 80 उसमें प्रॉफिट हुआ, तो 80 को 5 से डिवाइड करिए, जो 16 हुआ वो हुआ स्टॉक प्राइस सीएजीआर। ये जस्ट एक मेथड मैंने बताया कि कैसे निकालते हैं सौ रुपये के स्टॉक पे, ताकि आपको बेहतर समझ में आ सके। यहाँ पर देखिए इस स्टॉक प्राइस, स्टॉक का सीएजीआर कितना है, टेन ईयर्स में हर साल के हिसाब से 47 परसेंट बढ़ा है ये। फाइव इयर्स में 67 परसेंट बढ़ा है, थ्री इयर्स में 61 परसेंट बढ़ा है और वन ईयर में तो बिल्कुल हद ही कर दी है इसने, 150 परसेंट बढ़ा है, 150 परसेंट। तो ये इतना जबरदस्त फंडामेंटल वाला शेयर मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। मैं आपको टिकर टेप पर लेकर आया हूँ। यहाँ फोरकास्ट एंड रेटिंग देख लीजिए आप। 100% analyst 100% analyst have suggested that investors can buy this stock. देख रहे हैं, सबके सब एनालिस्ट ने कहा है कि इसको आप बाय करके चल सकते हैं। अब साल दर साल ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इसका फाइनेंशियल ट्रेंड देखिए तो 2017 से लेकर 2020 तक का हमारे पास ये ग्राफ बार चार्ट हमारे सामने उपस्थित है। देखिए 2017 में इसका जो सेल्स था वो 1450 करोड़ था, 1.45 है, सारे सारे फिगर 1000 करोड़ में है। तो 1450 करोड़ 2017 में, 4260 करोड़ 2020 में, कितना गुना बढ़ गया ये? ये लगभग थ्री टाइम्स बढ़ा है। मतलब चार साल में जो सेल्स है वो उसमें 300 परसेंट का ग्रोथ है। और चार साल में ही जो प्रॉफिट है, जहाँ ये 90 करोड़ हुआ करता था, वहाँ से बढ़कर ये 610 करोड़ हो गया है। मतलब यहाँ से अगर आप देखें तो जो प्रॉफिट है वो 700 परसेंट बढ़ा है, 700 परसेंट। देख रहे हैं कितना जबरदस्त ग्रोथ है। इसीलिए स्टॉक मार्केट के आँखों का तारा बोलता हूँ मैं इसको, इसीलिए स्टॉक इतना जबरदस्त है। <clears throat> चलिए अब मैं आपको जीरोधा के प्लेटफॉर्म पर लेकर चलता हूँ, जहाँ पर इसका मैंने लाइव चार्ट आप लोगों के लिए लगाया है। देखिए 2008 के आसपास ये स्टॉक शुरू हुआ था, 125 के आसपास शुरू हुआ था, और वहाँ से 2015 आते आते यानी कि सात सालों में ये देखिए यहाँ से इसने ये पीक टच किया लगभग 1050 का, और वहाँ से फिर फर्दर देखेंगे आप उसने कुछ बोनस वगैरह दिया तो इसमें स्प्लिट हुआ या बोनस हुआ, तो ये जो शार्प फॉल देख रहे हैं वो वही है। 1050 यानी कि सिर्फ सात सालों में इसने अपने इन्वेस्टर्स को कितना पैसा दिया, आप जोड़कर देखिए, एट टाइम्स, 800 परसेंट यहाँ प्रॉफिट बना कर दिया। और फिर उसी प्राइस पर से 100 के आसपास से फिर ये उठना शुरू किया और आज फिर उसी मुकाम को हासिल करने वाला है। आज ये 937 पर ट्रेड कर रहा था और ये मुझे बिल्कुल 1020 के आसपास, 25 के आसपास जाता दिखाई दे रहा है, क्योंकि जितनी बार ब्रेकआउट करता है मैंने बता दिया आपको उतनी बार 15 परसेंट का गेन देता है। तो ये मैं सिर्फ one month to three month के लिए आपको टारगेट दे रहा हूँ। One month to three month में 15 परसेंट का अपसाइड इसमें दिखेगा आपको, और टारगेट है 1025 का। और three month to six month का टारगेट देखें तो यहाँ से फर्दर 15 परसेंट का टारगेट आप रखिए और वो होगा 1175 यानी कि 1200 के आसपास। देखिए कुछ लोगों को विश्वास तो नहीं होगा कि क्या सचमुच ये स्टॉक इस तरह ग्रो कर सकता है और स्टॉक प्राइस सीएजीआर किस तरह से इंक्रीज हो रहा है। पिछले 10 सालों का कंसिस्टेंट रिकॉर्ड है, 47 परसेंट हर ईयर का इसने ग्रोथ दिया है। Six month to one year के लिए इसका टारगेट है लगभग 1400 के आसपास। देखिए इसके टक्कर का एक ही स्टॉक है लेकिन वो बहुत महँगा है, वो स्टॉक है NAVIN FLOURIN। 2019 के आसपास ये सिर्फ छह सौ रुपये का स्टॉक था। पिछले दो साल से कम में ही NAVIN FLOURIN ने अपने सारे इन्वेस्टर्स का पैसा चार गुना से ऊपर कर दिया है, चार गुना से ज़्यादा बना दिया है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट का रिटर्न पर एनम वो दे रही है। और DEEPAK NITRITE फिफ्टी परसेंट का ही मैं ले रहा हूँ, जबकि इस DEEPAK NITRITE का आर भी ज़्यादा है और वैल्यूएशंस भी कम है। इस लिहाज से DEEPAK NITRITE कहीं ना कहीं NAVIN FLOURINE को आने वाले समय में रिटर्न के मामले में बिल्कुल आउट परफॉर्म करने वाला है, आउट परफॉर्म। आप देख लीजिएगा, हो सकता है अगले साल इसका प्राइस टू थाउजेंड दिखे आपको। मैं तो सिर्फ फोर्टीन हंड्रेड दे रहा हूँ, मैं फिर वीडियो बनाकर आपको बताऊंगा। आ, ये था हमारा आज का स्टॉक, ज़बरदस्त स्टॉक। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और आप सब, आप सबों से हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि इतनी मेहनत से मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाता हूँ तो कम से कम मेरे परिश्रम को सम्मान दीजिए, हमारे चैनल को प्यार दीजिए, इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने मित्रों और परिवारजनों के साथ। कम से कम लाइक तो कर दीजिए, कम से कम सब्सक्राइब तो करिए, इससे आपका कुछ नहीं जाएगा लेकिन मुझे बहुत उत्साह मिलेगा और मैं आप लोगों का आभारी हूँ कि आप लोगों का प्यार मिलता है मुझे। किसी भी दूसरे स्टॉक के बारे में भी अगर आपको पूछना हो तो बेधड़क कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। मिलता हूं इसी तरह के एक ज़बरदस्त नायाब स्टॉक के साथ कल फिर से। बहुत बहुत धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। जय श्री राम।